नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ difference देखने वाले हैं thermistors और thermocouple के बीच का। मेरे प्यारे व्यूअर्स, पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा कि thermistor क्या होता है, thermocouple क्या होता है ना। Thermistor के टाइप्स की बात की हम लोगों ने, है ना। वहाँ पर सिंबल देखा thermistor का, कुछ मेन फीचर्स भी देखे thermistor के रिगार्डिंग। उसी प्रकार हम लोगों ने thermocouple को भी डिस्कस किया, है ना। Thermocouple का डायग्राम्स देखा, उसका वर्किंग समझा, है ना, क्या क्या कंस्ट्रक्शन में होता है वो भी देखा, है ना। तो अगर आपने ये दोनों वीडियोस नहीं देखा है thermistor और thermocouple का तो ज़रूर देखिए, लिंक जो है नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए, thermistor के रिगार्डिंग जो पहला पॉइंट हम लोगों ने लिखा है वो क्या है, it is a thermal resistor whose resistance varies with change in temperature. देखा था हम लोगों ने कि thermistor जो है ये एक्चुअली एक प्रकार का वेरिएबल रजिस्टर है जिसका रेजिस्टेंस चेंज इन टेम्परेचर के अकॉर्डिंग क्या होता है, या फिर ऐसा कहिए अकॉर्डिंगली टेम्परेचर के, है ना, टेम्परेचर के अकॉर्डिंग ये चेंज होता है, है ना। लेकिन thermocouple क्या है, ये एक प्रकार का डिवाइस है, है ना, जो सीबेक इफेक्ट पर कार्य करता है, अर्थात इसमें कुछ वोल्टेज इंड्यूस होता है और उसी वोल्टेज की मदद से जो है पता लगाया जाता है कि कितना टेम्परेचर है, ठीक है, क्योंकि बेसिकली दोनों तो टेम्परेचर सेंसिंग या टेम्परेचर मेजरिंग डिवाइसेज ही हैं, ठीक है। आगे का पॉइंट हम लोगों ने लिखा है कि दोनों के मटेरियल्स के रिगार्डिंग, है ना। प्यारे व्यूअर्स देखिए, हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि जो thermocouple है ये दो डिफरेंट मेटल्स के वायर के वायर से मिलकर के बना हुआ होता है thermocouple, है ना। जैसे कि मान लीजिए कि ये जो है ये कॉपर का वायर है और ये जो है नीचे फेरस का वायर है, तो ये हॉट एंड, ये कोल्ड एंड, यहाँ पर एक गैल्वेनोमीटर, ये हो गया आपका thermocouple, है ना। तो thermocouple बेसिकली जो है दो डिफरेंट मेटल के वायर से मिलकर के बना हुआ होता है। लेकिन मेरे प्यारे व्यूअर्स, अगर आप thermistors की बात करो तो thermistor जो है सेमीकंडक्टर मटेरियल से बना हुआ होता है, अर्थात कोबाल्ट, कोबाल्ट, मैंगनीज, निकल, है ना, इन सबसे मिलकर के thermistor जो है बना हुआ होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा जो तीसरा पॉइंट है मेरे प्यारे व्यूअर्स, वो सेंसिंग पैरामीटर के रिगार्डिंग है। पिछले वीडियोस में डिस्कस किया है इसको हम लोगों ने। प्यारे व्यूअर्स, जो thermistor है, thermistor का सेंसिंग पैरामीटर जो होता है वो रेजिस्टेंस होता है, है ना। Thermistor क्या करता है, रेजिस्टेंस जो है, जो टेम्परेचर के अकॉर्डिंग चेंज होगा उसको ये सेंस करता है एंड then आगे फॉरवर्ड कर देता है कोई डिवाइस को जो उस रेजिस्टेंस को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करती है। एंड then thermocouple का सेंसिंग पैरामीटर वोल्टेज होता है, जो वोल्टेज इंड्यूस हो रहा है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जो है सेंसर के रिगार्डिंग है। हमें पता है thermistor पैसिव सेंसर है, क्योंकि thermistor को कुछ एक्सटर्नल पावर सोर्स की आवश्यकता पड़ती है, है ना, है ना। लेकिन वहीं अगर आप thermocouple की बात करो तो thermocouple क्या है, एक प्रकार का एक्टिव सेंसर है, क्योंकि इसको किसी भी प्रकार के एक्सटर्नल पावर सोर्स की आवश्यकता नहीं पड़ती। आगे हम लोगों ने लिखा है कि thermistor में रेजिस्टेंस और टेम्परेचर का जो है ना रिलेशनशिप होता है वो क्या होता है, नॉन लीनियर, अर्थात नॉन लीनियर रिस्पॉन्स thermistor का होता है। लेकिन thermocouple का जो रिस्पॉन्स होता है वो ज़्यादातर लीनियर होता है, है ना, इंड्यूस्ड वोल्टेज और टेम्परेचर difference के बीच का। आगे आते हैं, आगे हम लोगों ने सेंसिटिविटी के रिगार्डिंग पॉइंट लिखा है। प्यारे व्यूअर्स, जो Thermistor है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। मतलब है कि अगर मान लीजिए कि जो टेम्परेचर है उसमें बहुत स्मॉल, वेरी स्मॉल चेंज हो रहा है, तो उसके लिए भी, है ना, उस स्मॉल चेंज को भी Thermistor जो है सेंस कर सकता है। सेंसिटिविटी काफ़ी ज़्यादा होता है। ओके, और जो Thermocouple है इसका सेंसिटिविटी कम होता है, ठीक है, कम सेंस, सेंसिटिव ये होता है। आगे हम लोगों ने इसके टेम्परेचर रेंज के रिगार्डिंग थिंग लिखा है कि Thermistor का जो टेम्परेचर रेंज होता है वो लिमिटेड होता है, लिमिटेड रेंज ऑफ टेम्परेचर होता है। Thermistor का होता है आपका माइनस वन फिफ्टी डिग्री से डिग्री सेल्सियस से लेकर के टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक। लेकिन Thermocouple का जो टेम्परेचर रेंज होता है वो वास्ट होता है, बहुत ज़्यादा वाइड होता है, ट्वेल्व हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक होता है। ओके, आगे हम लोगों ने इसके कॉस्ट के रिगार्डिंग लिखा है थिंग। देखिए प्यारे व्यूअर्स, thermistors जो होता है ना, ये thermistors का है ब्लू वाला, और रेड वाला जो है ये Thermocouple का है। प्यारे व्यूअर्स देखिए, thermistors ऐसे एक्चुअली तो होता है लो कॉस्ट, उसका जो है चीपर होता है वो thermistors, लेकिन चूंकि उसको कुछ एक्सटर्नल पावर सोर्स की आवश्यकता होती है उसके कारण उसका ओवरऑल कॉस्ट बढ़ जाता है, इसलिए वो एक्सपेंसिव होता है। It is expensive as it requires extra power source. लेकिन वहीं अगर आप Thermocouple की बात करो तो Thermocouple चीप होता है ना, सस्ता होता है इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन से ज़्यादातर, ठीक है। आगे हम लोगों ने यहाँ पर लिखा है, देखिए thermistors are used in domestic appliances, है ना, डोमेस्टिक एप्लीयंसेस में ज़्यादा उसका प्रयोग होता है, डोमेस्टिक एप्लीकेशन से thermistors का। लेकिन Thermocouple का इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन ज़्यादा होता है। जैसे कि हम लोगों ने आपको कहा था ना कि मान लीजिए कि भट्टी का टेम्परेचर मेजर करना है तो क्या करेंगे, हॉट एंड को भट्टी में डाल देंगे, है ना, और दोनों के बीच का टेम्परेचर difference के कारण कुछ वहाँ पर वोल्टेज इंड्यूस होगा, ठीक है, है ना। और भी चीज़ें हम लोग इसमें जोड़ सकते हैं, है ना, जैसे कि एक्यूरेसी का थिंग हम लोग यहाँ पे नहीं जोड़ा है। Thermistors जो है वो ज़्यादा एक्यूरेट होता है एज कंपेयर टू this, है ना, तो एक्यूरेसी के रिगार्डिंग भी एक पॉइंट यहाँ पर जोड़ देते हैं, चूंकि नाइन पॉइंट से टेन हो जाएगा, है ना, more accurate, okay, more accurate, and ये क्या हो जाएगा आपका लेस एक्यूरेट, ठीक है। सो प्यारे व्यूअर्स, ये जो है आपका ये है difference, difference between thermistor and thermocouples. Exams में कभी-कभी क्वेश्चन दे देता है, तो आप इतना चीज़ लिखोगे तो ये इनफ होगा, क्योंकि Experimental Techniques में जो आंसर्स होता है वो उतना बड़ा नहीं होता। तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका यहाँ से यहाँ तक, एंड then अब आगे बढ़ते हैं, इसका यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीनशॉट। ओके, सो आप स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे तो आप नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए, आशा है आप यहाँ का हर एक पॉइंट को ग्रैब कर पाए होंगे, और जो चीज़ नहीं समझ में आया हो प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि आपका जो भी डाउट है उसको हम लोग क्लियर कर सकें। तो चलिए मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में।